स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल और एस गुरू अकैडमी पर इस्टुडेंट्स इस वीडियो में हम कैलेंडर के कोश्चन्स को सोल्व करेंगे जैसा कि पिछले वीडियो में हम कैलेंडर के वाले में आपने बताया था जो बेसिक जान का लिए होती है को हमने दी थी कुछ कोश्चन भी सोल्व किये थे अगर आप नहीं तक हमारी वीडियो नहीं देखी है तो हमने इसको डिस्क्रिप्शन में डाल देगे इसका लिंक आप महां से जा करके देख सकते हैं तो चलिए कोश्चन सुन करते हैं कोश्चन नमपर बन है दस जून दो हजार दो को कौन सा दिन था तो श्ट्रेंट्स यहाँ पर डिरेक्लिर पूछिया गया है कि दस जून दो हजार दो को कौन सा दिन था इससे पहले कोई दिन हमें नहीं दिया हुआ है और नहीं बाद में कोई दिन दिया हुआ है तो अब हम व्याद करेंगे कि 10 जून 2,002 को कौन सा दिन था सबसे पहले क्या करेंगे 10 जून 2,002 से 2,001 तक के पूर कितने वर्स होंगे उसाब निकाल लेगे और जितने भी महीने होंगे पलस दिन कितने होंगे तो दस जून दो अजार दो से पहले दो अजार एक वर्स होंगे तता पांच महीने होंगे और दस दिन होंगे पांच महीने जनवरी फर्वरी मार्च अप्रेल और मही दस दिन दस जून तक के हो गए उसके बार हम क्या करें कि 2000 बर्स में विशम दिन कितने होते हैं तो क्या होगा 2000 बर्स में जो विशम दिन होंगे वो कितने आएंगे जिरो आएंगे उसके बास क्या करेंगे एक यर में कितने विसम दिन होते हैं वो निकालेगे तो एक वर्स में हमारे कितने विसम दिन होते हैं एक वर्स में एक विसम दिन होता है अगर वर्स साधार है तो एक होगा और अगर वर्स लीप यर है तो दो विसम दिन होगे उसके बाद जनवरी में तीन विशम दिन आते हैं परवरी में जीरो विशम दिन आएगे उसके बाद मार्च में तीन, अप्रेल में दो और मैं में तीन विशम दिन होंगे और जून में जाकर तीन विशम दिन होंगे तो टोटल ज़िए विशम दिनों को जोडेंगे तो हमारा उत्तर कितना आएगा 15 हमारे पास 15 विशम दिन होंगे उसके बाद हुँ क्या करेंगे 15 से 15 को साथ से भाव कर देंगे उसके बाद क्या होगा एक सेजफ़ आएगा हमारा तो विशम दिन कितना आया एक अब हुँ क् है अगर जियो विक्सिम्म्ध दिन आता तो दिन क्या होता है अगर udah को देक है यहां पर म strictly किया है तो दिन हमारा क्या होगा मंटे यहीं अपर है हमें पता है कि 0 Sunday के लिए 1 Monday के लिए और 2 Tuesday के लिए 3 Wednesday के लिए 4 Thursday के लिए 5 Friday के लिए और 6 Saturday के लिए यूज किया जाता है इसके बाद question number 2 देख लिए यहाँ पर अगला question है हमारा यदि एक जनवरी 1911 को बुद्वार था तो एक जनवरी 1971 को कौन सा दिन होगा यहाँ पर सबसे पहले क्या देखिए कुल वर्स कितने हैं कुल वर्स है हमारे पास 1971 से नेके 1111 को माइनस करते हैं इकाथ्तर में से जब 1111 को माइनस करेंगे तो हमारे पास total वर्स होंगे यह वो निकल पर आजाएंगे तो क्या है यहां पर साथ वर्स कुल वर्स हमारे पास कितने हुए साथ इसके बाद अभी साथ वर्सों में कितने तो हमें पता है कि हर 4 साल बाद एक लीपियर वर्स आता है तो चार से जब हम साथ को डिवाइड करेंगे तो हमारा यहां पर कितना आएगा 15 लेकिन हमें पता है साधरान वर्स वह होंगे जो लीपियर से अलग होंगे तो टोल हमारे वर्स कितने थे? 60 तो साथ कितने से हमारा माइनस कितना हूँ क्योंगे हidyaüm साथान वर्स एक तो क्या करेंगे कुल जो विश्म दिन हो निकाल लेगे तो कुल विश्म दिन हमारे कितने होंगे? त्य exhale 25 वह किसलिए क्योंकि लीपियर वर्स में दो विसंदिन होते हैं तो यहां पर अलमारे कितमें हो गए लीपियर के ढरान सक्वेह विउसंदिन होता है कि 5000 15 वर्सों के 45 तों हमारा हो जाएगा 75 यहाँ पर 75 विसंदिन निकल अब हम क्या करेंगे 75 को साथ से दिवाइड बर्देंगे और विएड बर्डेंगे पाथ क्या होगा 5 हमारा सेस्थ फल आ जाएगा उसके बाद जब 5 सेस्थ फल आया तो तो पांच से पर बुद्वार में एड़ करतेंगे क्योंकि एक जन्वारी उन्मिश् Line 11 को कौनसा दिन था बुद्वार था तो जम हम बुद्वार में पांच को एड़ करेंगे तो तो नेक्स्ट डे क्या आएगा सुक्रवार सनिवार बरस्पति बार सुक्रवार सनिवार रविवार और पांचवा दिन होगा हमारा सोंवार सोंवार यही अपा रहे हैं आपर अर्जवार तो चले शुडेट्स आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशेन हारम यादि किसी महा की दस त où सुक्रवार के दो दिन बाद पढ़ती है तो उसी महिने की वीस तारीख के कौन सा 성in होगा स्ट्रेंट्स यहां पर में देग्या है जो दस तारीक है किसी भी महिक दस तारीक हूँ सुकरवार के दिन पढ़ती है तो उसीमीट में से कि 20तारीक होगी फो कौन से दिन महिक होगी इस regulate के वैंश्रक कोशन्स पेपर में ज्यदा कुछा आता है मतलब जो दस तारिक थी वह सुक्रवार के दो दिन बाद थी, तो दो दिन बाद कौन सा दिन होगा, सनिवार और रविबार, दो दिन बाद होगा दिन रविबार, तो दस तारिक को कौन सा दिन था हमारा रविबार, इसके बाद अगर दस तारिक को हमारा रविबार था, तो 17 17 तारिक को सब्सक्राкое करेंगे गाले मांतल चुप का तौली वार तो में म्नाला ग्सक्राइब होगा अगला कुश्यन है आपर है यदि मुकेश 29 फरवरी 1936 को पैदा हुआ तो वे है 29 फरवरी 1950 कत कितनी बार अपना जनम दिन मनाएगा मुकेश अगर 29 फरवरी 1936 को पैदा हुआ यहां दियान देने कितने वाली बात है जो 29 फरवरी है वह क्या है एक लीब वर्स है क्योंकि फरवरी प्रवर्ष में 39 दिन की होती है अन्यता और सबी दिनों में 30 दिन की होती है तो वह अपना जो बड़्डे है वह अगर 39 फरवर्ष के हिसाब से मनाएगा तो उसको फ़र चार साल बाद अपने जनम दिन मनाना पड़ेगा कि चार साल बाद ली 39 फरवरी आएगी तो 36 के बाद 36 में जब हम 4 साल प्लस करेंगे तो क्या होगा 1940 कि 1940 में जब हम 4 साल प्लस करेंगे तो 1944 और 1948 में अगर हम 4 साल करेंगे तो आजाएगा लेकिन कोश्चन में हमसे सिर्फ 1950 तक के लिए ही पूछा है तो 1950 तक वह अपना जरन दिवस कितनी बार मनाएगा एक दो तीन बार एक बार 1940 में एक बार 44 में एक बार 48 में अगर यहां तक आपको कोई दिख करते हैं तो आप हमें कमेंटिक भूक्स में लिख सकते हैं चलिए आगे के लास्तूर बढ़ते हैं इस्टमेंट्स नेक्स्ट कोश्चन है हमारा पंद्रा अगर्स 1997 को सुक्रवार था तो पंद्रा अगर्स 1998 को कौन सा दिन होगा नियाबर आप देखिए पंद्रा अगर्स 1997 में जो है वो क्या है एक साधारन वर्स है तो हमें पता है साधारन वर्स ते जमन अगले एर में जाते हैं तो एक दिन पलस होता है सिर्फ एग दिन बढ़ता है कि अगर साधारण वर्स को सुक्रवार था तो उससे आने वाला जो अगला वर्स होगा उसमें का जो पहला दिन होगा वो भी क्या होगा सुक्रवार ही होगा लेकिन यहां पर हम क्या देख रहे हैं नाइनेट मतलब अगर हम इसको डिवाइड करें चार से तो चारदुनी आठ और चारचोग सुला तो यह एक लीग वर्स भी नहीं है तो क्या होगा साधार वर्स से जमःक किसी भी अगले वर्स भी जमःक करेंगे तो एक दिन पलस हो जाएगा तो अगर पंद्रा अगश्ट 1997 को सुक्रवार है तो पंद्रा अगस्ट 1998 में एक दिन पलस हो जाएगा तो सुक्रवार में जब हम एक दिन पलस करेंगे तो क्या होगा सुक्रवार में एक दिन पलस करने के बाद दिन हो जाएगा हमारा शन्रिवार यही हमारा इसका आनस्वर है नेक्स्ट कोश्चन है हमारा यदि महिने की तीन तारिक को सुक्रवार था तो 21 तारिक के बाद चोथा दिन कौन साल होगा अगर किसी महिने की किसी तारिक को कोई दिन क्या था तीन तारिक को कोई दिन सुक्रवार था तो उसी महिने की 21 तारिक के चोथे दिन बाद मतलब यहाँ पर यह नहीं पूछा कि students this question को ध्यान से देखो है थोड़ा complicated है मतलब कि 21 तारीक के भी 4 दिन बाद वारा दिन महाँ पर यहाँ पर पूछा गया है कि 21 तारीक के 4 दिन बाद कौन सा दिन था तो सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा तो 7 तारीक का दिन निकालेंगे और उसके वारतमें 4 जोड़ह दर चोधा पि निकाल लेगे क्या होगा है आपर सबसे पहले तीन तारीक को क्यों सा दिन था हमारा punish रवार था तो हमने क्या किया है सबसे पहले 17 दिन निकाल लेंगे क्योchnी सतुरवा दिन होगा कैसे साधुनी चोदा और प्लस तीन कितना हुआ सत्रा तो सत्रवा दिन भी हमारा क्या हुआ है अपर शुक्रवार कि इसके बाद सत्रा में जब हम चार जोड़ेंगे तो हमारा 21 दिन निकल जाएगा तो सत्रा में तो मंअगरवार किम पर हमारा उतर नहीं है क्योंकि उसने 28 बार के बाद 24 यांपर पूछन तो मंगरवार के 40 के निकल लोसित करने के बाद दिन आया हमारा संवार यहीं हमारा और है next question है हमारा बहुत ही most important question है इस type के question ज़्यादा तर फेबर में पूछे जाते हैं और दिल्ली पुलिस की तयारिये अगर आप कर रहे हैं तो इस type के question की आपको ज़्यादा से ज़्यादा तयारी करने पड़ेगे students अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल से जल सबस्क्राइब कर ले ऐसे ही आप दासू से दासू question आपके लिए लेकर आएंगे जिससे की दिल्ली पुलिस एक्जाम में आपके अच्छे नम बनाने की शोर्टी बनी रहे तो question लेकते हैं क्या है रूपी का जन्म 3 दिसंबर को हुआ एक उस वर्स के बाद वाला वर्स किस दिन सुरू होगा माना कि अगर जो रूपी है उसका जन्म हुआ था 3 दिसंबर को तो उस वर्स के बाद वाला जो वर्स होगा मतलब जिस वर्स में उसका जन्म हुआ था जो अगला वर्स होगा, किस दिन सुरू होगा? यदि उसके जन्म से दो दिन पहले मुहिंगरवार था, यहां पर हमें कोई सन नहीं दिया हुआ है, सिर्फ दिन यह हुए है, लेकिन उसने पूछा है कि जिस वर्स रूपी का जन्म हुआ है, उससे नेक्ष्ट वर्स, अगले किस दिन सुरू होगा जो अगले वर्स की जनवर ने का पहला दिन होगा वो क्या होगा यह उचाने तो सबसे पहले हम क्या करेंगे तीन दिसंबर से दो दिन जब माइनस करेंगे तो एक दिसंबर आ जाएगा यहाँ पर एक दिसम्बर का दिन उसने में दिया हुआ है क्या था मंगरवा क्योंकि जन्म से दो दिन पहले तीन तारिफ को अगर उसका जन्म हुआ है तो उससे दो दिन पहले क्या होगा एक दिसम्बर ही तो होगा तो एक दिसंबर को यहाँ पर क्या दिन है हमारा मंगरवा जो हमें कोश्चन में दिया हुआ है तो according to question परस्म के अनुसार एक दिसंबर को क्या दिन है मंगरवा अब हम क्या करेंगे हमें पता है कि 28-29 मतलब आठ की दिन फिर से बहुत दिन आ जाता है जो हमारा आज है अगर आज हमारा संडे है तो आठ दिन बाल से भी डिपीट होकर क्या होगा संडे ही आ जाएगा तो अब हम क्या करेंगे पूरे महिने का निकाल हमें तो क्या आज 28-29 दिन हमारा क्या होगा मंगरवार होगा अगर पहला दिन अमारा मंगलवार था तो 29 दिन भी हमारा मंगलवार होगा अब 31 दिन निकालेगे 31 दिन जो हमारा होगा वो हमारा क्या होगा गुरुवार परस एक क्योंकि हमें पहला दिन निकालना है जनवरी के लिए तो 31 दिन तो हमारा गुरुवार था. उसके बाद हम जनवरी का फस्ट डे निकालने गर h它 हैं, फस्ट डे निकालने लेए गुरुवार में ने योड दिया. तो एक जन्वरी को क्या दिन होगा सुक्रवार तो परसन अनुसार अमारा उत्तर क्या होगा सुक्रवार अगर तीन दिसंबर को उसका जन्व हुआ है और एक दिसंबर को मंगलवार था तो नेक्स फियर पहला जो दिन होगा अगले सारगा को क्या होगा सुक्रवार होगा तो श्रेंग्स आज के लिए इतना ही उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी आपकी समझ में ज़्यादा आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर गपाएं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारा टेली गराम गुरूप जोइन नहीं किया है तो जल्द से जल्द जाकर जोइन कर ले जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल देंगे महाँ पर हम आपके लिए डेली क्विज लेकर आते हैं और पीडिया के रुप में स्टेडी मैंटीरियल आपको प्रोवाइड कराते हैं इस्टुडाइक्स दिल्ली पूलिस की अच्छी से अच्छी तयारी करने के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से यहाँ पर हम आपको जीके रीजनिंग मैथमेटिक्स हर टोपिक की पूरी-पूरी तयारी अच्छी तरीके से कराएगे जिससे कि आपको पेपर में अच्छ झाल